हेलो बच्चों, <clears throat> कैसे हैं आप सब लोग? चलो ठीक है, अच्छे ही हो गए। परीक्षा के लिए पढ़ते रहना और हमसे जरूर जुड़े रहना। हम जरूर आपको कुछ ना कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें बताएंगे, प्यारे प्यारे बच्चों के लिए प्यारी प्यारी चीज़ें, ठीक है। चलो आज देखते हैं आईवीएफ, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, ठीक है। वैसे तो नॉर्मली देखा गया है कि ज़्यादातर ऐसा नहीं होता है कि जो हमारे कपल्स जो होते हैं वो बेबीज प्रोड्यूस ना कर सकें, लेकिन कभी-कभी कुछ ऐसी, अ, कमियां आ जाती हैं शरीर में, बॉडी के अंदर, अ, जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स वगैरह होते हैं उनमें, इसकी वजह से ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है, ठीक है। तो ऐसे ही आज हम बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को डिस्कशन करेंगे, IVF, IVF in vitro fertilization, ठीक है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, ठीक है। इसका फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जाता है। देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि फीमेल है, बड़े केयरफुल तरीके से इसके एग को हम बाहर कर लेते हैं। कहाँ करते हैं? बाहर, क्योंकि हम पहले ही कह चुके हैं इस बात को कि आईवीएफ जो है इसका मतलब ही होता है in vitro fertilization, in vitro fertilization. In means मैं, विट्रो मीन्स कोई भी पात्र, एज ए टेस्ट ट्यूब, हम इसमें टेस्ट ट्यूब यूज करते हैं और वहां पर जाकर हम क्या कराते हैं, फर्टिलाइजेशन कराते हैं, ठीक है। तो यहां से हम बड़े केयरफुल तरीके से क्या लेंगे, ओवम लेंगे। क्या लेंगे? ओवम लेंगे, इसका एग लेंगे। क्या लेंगे? एग, ठीक। और मेल से हम क्या रिलीज करवाते हैं? स्पर्म, स्पर्म रिलीज करवाते हैं, ठीक है। और फिर इसके बाद हम यूज करते हैं टेस्ट ट्यूब। देखो आप देख रहे हैं ना, ये है टेस्ट ट्यूब, ठीक, ये टेस्ट ट्यूब है। तो हमने क्या किया कि यहां हमने लिया एग और यही हमने उसी के हस्बैंड का लिया क्या, स्पर्म, जे स्पर्म है, ठीक है। अब हम यहां पर कराते हैं इसे क्या, फर्टिलाइज कराते हैं, फर्टिलाइज करा दिया। फर्टिलाइज के बाद इसमें क्या बन जाता है, एक डिप्लॉइड स्ट्रक्चर बनता है जिसे हम कहते हैं जायगोट। क्या कहते हैं बेटा? जायगोट बोलते हैं, ठीक है। आई बात समझ में? इसके बाद धीरे-धीरे इसकी सेल जो है वो डिवीजन करती है, डिवीजन कंटिन्यूसली डिवीजन करती है, दो चार आठ है ना, सोलह, फिर बत्तीस। तो जैसे ही इसमें थर्टी टू सेल्स बन जाती हैं, फिर हम इसे इम्प्लांट करा देते हैं फीमेल यूटरस के अंदर, ऐसे करके।
ठीक, फिर डॉक्टर के अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट चलता रहता है। आई बात समझ में? धीरे धीरे बाद में चाइल्ड बर्थ होती है। तो इसमें एक बात समझने की कोशिश करना कि कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि टेस्ट ट्यूब बेबी इसीलिए बोलते हैं क्योंकि शायद पूरा बच्चा ही टेस्ट ट्यूब में बनता हो। पूरा बच्चा टेस्ट ट्यूब में नहीं बनता है। टेस्ट ट्यूब में केवल हम फर्टिलाइजेशन कराते हैं, जायगोट बनाते हैं और जैसे ही थर्टी टू सेल बन जाते हैं तो हम इसे यूट्रस के अंदर इम्प्लांट कर देते हैं। उसके बाद नाइन मंथ टेन डेज के बाद या उससे पहले धीरे धीरे ये लेडी एक नेचुरल चाइल्ड को बर्थ करेगी, जन्म देगी। समझ में आया? लेकिन प्राइमरी जो कंडीशन थी वो कहाँ हुई थी? टेस्ट ट्यूब में हुई थी, इसीलिए हम इसे टेस्ट ट्यूब बेबी बोलते हैं। ठीक है, ठीक है, फिर आप इसे अच्छे से पढ़ना और फिर आगे भी जुड़े रहना ताकि आपका कुछ ना कुछ अच्छा हो सके। ठीक है, धन्यवाद।
लो सर।